हेलो प्यारे बच्चों, once again welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So चल रही है क्लास कक्षा दसवीं के त्रैमासिक परीक्षा जो अभी हमने दी है। सभी बच्चों आप लोगों ने दी है त्रैमासिक परीक्षा दी है, गणित विषय का हम इसका संपूर्ण हल करा रहे हैं। ओके, और ये जो है अभी जो वीडियो आपके सामने आने वाला है ये इस हल का पार्ट बी है, यानी कि दूसरा भाग है। इसके पहले मैंने पहला भाग आपको करा दिया है। आई होप आप लोगों ने पहले भाग के सभी क्वेश्चन कर लिए होंगे और अब हम दूसरा भाग स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो हमने इसके पहले क्वेश्चन नंबर चौदह तक पूरे के पूरे कर लिए थे। ओके, क्वेश्चन नंबर चौदह आई होप आई होप क्या मैंने आपको करा ही दिया था और मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोगों ने क्वेश्चन नंबर चौदह तक सभी अपने आंसर्स चेक कर लिए होंगे। अब हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन से करने जा रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन जो है वो त्रिभुज चैप्टर का क्वेश्चन है। इसको दोस्तों हम लोग लास्ट में करेंगे, मतलब इसको जितने भी त्रिभुज के क्वेश्चन आएंगे ये एकदम लास्ट में हम लोग करेंगे याद से। ओके, तो क्वेश्चन नंबर तेरह पंद्रह भी लास्ट का है, त्रिभुज का है, सोलह भी त्रिभुज का है, तो मैं इसे ड्यू कर देता हूँ भी एकदम अंत में करेंगे, ठीक है ना। और सोलह के अंत वाला भी ड्यू है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन यहाँ से शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन करेंगे। देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपके सामने, ये देखिए दो सवाल इसमें हैं ऑल्टरनेट। बिंदु ए माइनस पाँच कॉमा सात और बिंदु बी माइनस वन कॉमा तीन के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। पहला सवाल है, दो बिंदु दिए गए हैं। ओके, और दूसरा है मूल बिंदु से बिंदु ए तीन कॉमा चार के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। चलिए आइए वन बाई वन हम इन सवालों को करते हैं। तो यहाँ पे मैं दोनों सवाल एक साथ ही कर दूंगा, पार्ट ए कह लो पार्ट बी कह लो उसको। ओके, क्वेश्चन नंबर कौन सा कर रहे हैं हम लोग, सेवनटीन कर रहे हैं, तो सेवनटीन मैंने हेडिंग डाल ली। चलिए देखिए पहला सवाल सेवनटीन का बिंदु ए, तो पहला बिंदु बनाइए और दूसरा बिंदु बनाइए। बिंदु ए है, बिंदु ए के निर्देशांक कितने हैं माइनस फाइव कॉमा सेवन और बिंदु बी के निर्देशांक कितने हैं माइनस वन कॉमा थ्री। आपको ए से लेके बी के बीच की दूरी ज्ञात करनी है। तो सूत्र क्या होता है, दूरी सूत्र under root x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर। तो ये सूत्र लगा दीजिए, बहुत ही आराम से आपका उत्तर आ जाएगा। एक्स टू क्या है यहाँ पे, एक्स टू आपका है एक्स का दूसरा कोऑर्डिनेट, तो ये जो है ये दिखता है आपको एक्स वन वाई वन और ये जो होता है ये होता है एक्स टू वाई टू। तो एक्स टू यहाँ पे क्या बनेगा माइनस वन और माइनस एक्स वन कितना है माइनस फाइव। तो देखिए यहाँ पे बहुत बच्चों से गलती हुई होगी क्योंकि कोऑर्डिनेट ऐसे दिए गए हैं, निर्देशांक ऐसे दिए गए हैं कि बच्चे परेशान हो जाएं। तो एक्स टू है माइनस वन और माइनस माइनस फाइव, ठीक है, प्लस वाई टू कितना आपका थ्री है माइनस वाई वन कितना है सेवन का होल स्क्वायर, ये हो गया। अब इसको हल करता हूं मैं।
तो x2 कितना है minus one, minus minus plus five हो जाएगा whole square, plus three minus seven कितना होगा माइनस फोर का स्क्वायर। तो ये देखिए ये कितना बन जाएगा अपने पास में, ये बन जाएगा आपके पास में फाइव और माइनस का वन, ठीक है ना, प्लस का फाइव माइनस का वन मतलब फोर का स्क्वायर, और ये भी कितना हो जाएगा माइनस का स्क्वायर तो प्लस होता ही है, तो माइनस का स्क्वायर आप गायब कर सकते हैं, माइनस को प्लस फोर, तो under root sixteen plus sixteen यानी कि कितना हो गया अंडर रूट थर्टी टू। तो यहाँ तक भी सही है, अगर कुछ लोग चाहें तो इसको सोलह गुणे दो कर सकते हैं, और सोलह का रूट कितना आ जाएगा चार बाहर, तो उत्तर बनेगा फोर रूट टू इकाई। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा फोर रूट टू इकाई। इस तरीके से आप इस सवाल को कर सकते हैं, ठीक है, सिंपल फॉर्मूला लगा करके। चलिए अब दूसरे सवाल की ओर आते हैं। दूसरा सवाल है मूल बिंदु की बिंदु ए तीन कॉमा चार से दूरी ज्ञात कीजिए। तो ये सेकेंड पार्ट है इसका, अथवा वाला। तो मूल बिंदु क्या होता है आपको बताया गया था कि मूल बिंदु होता है ये ओरिजिन, जिसे मूल बिंदु कहते हैं, और इसके निर्देशांक क्या होते हैं जीरो कॉमा जीरो, इसे ओ से दिखाते हैं। और ए, ये ए बिंदु यहाँ पे है, सपोज मान लो ए बिंदु तीन कॉमा चार, तो ओ ए की दूरी निकालना है, ओ ए बराबर अंडर रूट फिर वही x two minus x one, मान एक्स निर्देशांक का अंतर तो तीन माइनस जीरो का स्क्वायर, और वाई निर्देशांक y two minus y one, तो क्या हो जाएगा फोर माइनस जीरो का स्क्वायर। ओके, तो थ्री माइनस जीरो कितना हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर नाइन, तीन का स्क्वायर ये हो जाएगा नौ, और ये फोर माइनस जीरो फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सोलह, सोलह नौ पच्चीस, और पच्चीस का आंसर कितना आएगा पाँच इकाई। तो बहुत ही सरल सवाल, इसका उत्तर होगा पाँच इकाई। डन। तो दोनों सवाल बहुत सरल थे। अगले सवाल की ओर आगे बढ़ते हैं। ये देखिए अगले सवाल में भी दो पार्ट हैं, इन दोनों को हम साथ में ही करेंगे, ले चलते हैं इनको हम सॉल्व करने के लिए। चलिए इनको हल कराते हैं। ये देखिए सवाल हमारे सामने है। यदि बिंदु Q zero comma one, बिंदु पाँच कॉमा माइनस थ्री और आर एक्स कॉमा सिक्स से समदूरस्थ है तो x का मान ज्ञात कीजिए। यहाँ ज्ञात कीजिए लिखा हुआ है, ठीक है ना। कैसे करना है इस सवाल को, देखिए क्या कह रहा है ये सवाल। एक बिंदु है आपके पास में जिसका नाम है Q, और Q के निर्देशांक हैं जीरो कॉमा वन, बीच में कॉमा लगा हुआ है, ओके, इसको मैं कॉमा है, और बिंदु जीरो कॉमा वन दो बिंदु, एक बिंदु P है फाइव कॉमा माइनस थ्री और एक बिंदु R है जिसका नाम है x comma six से समदूरस्थ है, यानी कि समान दूरी पर है। तो जितनी दूरी बिंदु Q की P से है उतनी दूरी बिंदु Q की R से है। तो आप क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं Q P की दूरी बराबर क्यू आर की दूरी, क्यू पी बराबर क्यू आर, दूरी को लिखते हैं क्यू पी बराबर क्यू आर, ठीक है ना। तो एक दूरी ये वाली हो गई, एक दूरी ये वाली हो गई, दोनों सम दूरस्थ, सम यानी समान दूरस्थ यानी समान दूरी वाले हैं। चलिए तो इसको हल कर देते हैं। क्यू पी का दूरी सूत्र लगा दीजिए, एक इधर भी लगेगा और एक इधर भी लगेगा, क्यू पी। तो क्या बन जाएगा देखिए, इसे आप पहले क्या करते हैं हम एक्स निर्देशांकों के अंतर का वर्ग और फिर वाई निर्देशांकों के अंतर, तो zero minus five x two minus x one, पहला पार्ट हम कर रहे हैं। तो देखिए एक्स टू और माइनस का एक्स वन, तो जीरो माइनस फाइव का वर्ग plus y two minus y one, देखिए वन माइनस और वाई वन कितना है यहाँ पे, देखिए वाई वन यहाँ पे थ्री है, बड़े आराम से माइनस थ्री सॉरी, तो माइनस थ्री का होल वर्ग ये लगा दिया जी, अच्छे से समझिएगा। वन माइनस, देखिए पहले वन लिखा वाई टू माइनस और वाई वन कितना है माइनस थ्री है ना, तो वन माइनस माइनस थ्री का कंप्लीट वर्ग बाहर की तरफ ये हो गया। और फिर यहाँ पे कितना है देखिए, अब फिर से यहाँ पे x two minus x one, तो क्यू आर एक्स टू कितना है यहाँ पे देखिए, ये है एक्स और ये है जीरो, तो एक्स माइनस जीरो का वर्ग प्लस वाई टू कितना है सिक्स माइनस वन का वर्ग। चलिए इसको हल करते हैं, क्या आ जाएगा जीरो माइनस फाइव मतलब माइनस फाइव का वर्ग और one minus minus plus one minus minus plus three हो गया, प्लस थ्री का वर्ग बराबर under root x minus zero यानी कि एक्स का वर्ग और छः में से एक गए यानी कि पाँच का वर्ग। अब आराम आराम से इसको खोल दीजिए, तो देखिए रूट के अंदर माइनस का वर्ग तो प्लस ही हो जाएगा, तो पाँच का वर्ग बचेगा और वन प्लस थ्री यानी कितना फोर का वर्ग बराबर एक्स स्क्वायर प्लस पाँच का वर्ग। अब दो रास्ते हैं, आप तो या तो, या तो आगे सॉल्व करके कर सकते हो या यहीं पर वर्ग ले लो। तो लिख लीजिए दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो वर्ग करने पर क्या हो जाता है, वर्ग करने पर वर्गमूल कैंसिल हो जाता है, जिसको मैं रूट कह रहा हूं। तो पाँच का स्क्वायर और चार का वर्ग बराबर अंडर रूट एक्स का वर्ग और पाँच का वर्ग, ये दिया था। आपने क्या कर दिया, दोनों पक्षों का वर्ग कर दिया, तो यहाँ पे भी वर्ग कर दिया और यहाँ पे भी वर्ग कर दिया, तो वर्ग से वर्गमूल कैंसिल, वर्ग से वर्गमूल कैंसिल, तो पाँच का स्क्वायर पच्चीस, चार का स्क्वायर सोलह बराबर एक्स का स्क्वायर एक्स का वर्ग हो गया और पाँच का स्क्वायर पच्चीस ही हो गया। तो पच्चीस प्लस सोलह कितना हो जाएगा, छः पाँच ग्यारह की एक और दो एक तीन एक चार इकतालीस बराबर एक्स का वर्ग प्लस पच्चीस ही हो जाएगा, ठीक है ना। पच्चीस और सोलह इकतालीस, तो हमें क्या चाहिए, एक्स का वर्ग चाहिए, तो एक्स का वर्ग बराबर इकतालीस माइनस पच्चीस, तो ग्यारह में से पाँच गए छः, और ये बन जाएगा चार में से एक गए तीन तीन में से दो गए एक, सोलह। तो आंसर एक्स स्क्वायर बराबर सोलह बच गया। इसको पलट करके लिख दो तो एक्स स्क्वायर बराबर सोलह तो आंसर एक्स बराबर हो जाएगा क्या? अंडर रूट सोलह प्लस और माइनस रूट लगते हैं तो आंसर कितना आएगा? प्लस माइनस फोर। तो जो x का मान आया है वो कितना आया है? प्लस माइनस फोर, ठीक है ना? तो x का मान कितना आया है? प्लस माइनस फोर, मतलब x के दो मान आए हैं, एक प्लस फोर और एक माइनस फोर। अब देखिए इसमें आप ये मत समझ लेना कि x का मान ऋणात्मक नहीं हो सकता है, ये निर्देशांक है x, तो x जो है कुछ भी हो सकता है, है ना। तो x का मान ज्ञात कीजिए, तो x के दो मान आए हैं यहाँ पर, एक आया है प्लस फोर, एक आया है माइनस फोर, और निर्देशांक कुछ भी हो सकते हैं, प्लस में भी हो सकते हैं और माइनस में भी हो सकते हैं। मतलब एक तरीके से यहाँ पे x के दो मान आ रहे हैं, एक प्लस फोर भी आ रहा है और एक माइनस फोर भी आ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, निर्देशांक धनात्मक भी हो सकते हैं और ऋणात्मक भी हो सकते हैं। चलिए पहला भाग हो चुका है इसका, अब इसका दूसरा भाग करते हैं हम लोग। कुछ बच्चों ने दूसरा भाग किया होगा तो वो भी कर देता हूं मैं, चेक कर लेंगे आप लोग। उस बिंदु के निर्देशांक याद कीजिए जो बिंदु माइनस वन कॉमा सेवन और चार कॉमा माइनस तीन को मिलाने वाले रेखाखंड को दो अनुपाते तीन में विभाजित करता है, ठीक है ना। तो चलिए हमारे पास ये एक सरल रेखा है, एक बिंदु है ए, दूसरा बिंदु है बी, और हमारे पास जो बिंदु रेख बिंदु जो है माइनस एक कॉमा सात और चार कॉमा माइनस तीन, तो माइनस एक कॉमा सात और चार कॉमा माइनस तीन को विभाजित करता है। तो ये तो बिंदु हो गए हमारे, याद रखिएगा हम दूसरा भाग कर रहे हैं यहाँ से, है। कितने अनुपात में विभाजित करता भाई? दो अनुपाते तीन में, तो यहाँ पे दो हिस्से और यहाँ पे तीन हिस्से, ऐसा कुछ दो अनुपाते तीन में विभाजित करने वाले बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करना है। तो मान लिया मैंने बिंदु है पी एक्स कॉमा वाई, क्या मान लिया मैंने बिंदु पी एक्स कॉमा वाई, ठीक है ना। चलिए इसको सॉल्व करना हमको, तो हमको इस बिंदु के निर्देशांक ज्ञात करने हैं, किसके? पी एक्स कॉमा वाई के, और हमारे ये बिंदु ए दिया है, ये बिंदु बी दिया है। तो आपको पता है x का फॉर्मूला क्या होता है, x इक्वल टू मैंने बताया था, अगर विभाजन के अनुपात m1 m2 हो तो फॉर्मूला मैंने बताया था m1 x2 plus m2 x1 upon m1 plus m2, ये x निर्देशांक होता है, और y निर्देशांक क्या होता है m1 y2 plus m2 y1 upon m1 plus m2, ये विभाजक बिंदु के y निर्देशांक। तो ये किसका काम कर रहा है? ये m1 का काम कर रहा है। ये किसका काम कर रहा है? ये m2 का काम कर रहा है। ओके, ये क्या है? x1 y1 बन गए, और ये क्या बन गए? x2 y2। तो चलिए x का मान निकालते हैं, x इक्वल टू एम वन, तो टू किसके साथ भिड़ेगा? फोर के साथ, है ना? क्योंकि m one x to तो दो गुणे चार, दो किसके साथ भिड़ गया? चार के साथ। फिर m2 कितना है? थ्री थ्री किसके साथ खेलेगा? माइनस वन के साथ, तो three into minus one upon में m one plus m two यानी दो प्लस तीन। तो ये तो x की कहानी निपट गई। अब y की कहानी करता हूं मैं यहाँ, y इक्वल टू फिर से दो किसके साथ? y to के साथ, तो दो गुणे माइनस तीन प्लस तीन है अनुपात दूसरा, और किसके साथ भिड़ेगा? सात के साथ, और बटे वही अनुपातों का योग दो धन तीन। तो हल करिए, x बराबर दो चौके आठ और तीन एकम माइनस तीन और दो धन तीन कितना हो गया? पाँच। और इस तरीके से y बराबर दो गुणे माइनस तीन माइनस छः और तीन गुणे सात इक्कीस, और यहाँ पे कितना आ गया? पाँच। ठीक किया हमने, दो का चार के साथ है पहला, ठीक है, और minus one two into four plus minus one into three, हाँ बिल्कुल सही किया हमने। इसको थोड़ा सा अच्छे से लिख दूँ, ये थ्री है, ओके। चलिए एट माइनस थ्री, तो प्लस और माइनस माइनस हो जाएंगे, तो एट में से थ्री माइनस हो जाएगा अपॉन फाइव, तो क्या बच गया? फाइव बाई फाइव, और y equal to twenty one minus six, तो इक्कीस में से छः माइनस करिए पंद्रह बटे पाँच, तो ये कितना आएगा बच्चों? ये तीन आएगा, और ये कितना आएगा? ये एक आएगा। तो x बराबर एक और y बराबर तीन, तो बिंदु P के निर्देशांक क्या हो जाएंगे? एक कॉमा तीन। तो जो विभाजक बिंदु आपने निकालना है ये बिंदु P, okay, तो इस बिंदु P के निर्देशांक क्या हो जाएंगे? P एक कॉमा तीन, ठीक है ना। तो ये जो बिंदु P आएगा वो आएगा एक कॉमा तीन, ठीक है। ये हमने हल कर लिया, इसको इस तरीके से आप बना लीजिए, अच्छे से सॉल्व कर लीजिए। चलिए डन, अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। ये सवाल भी हो गया हमारा, क्वेश्चन नंबर 18 हो गया है। ओके, ये क्वेश्चन तो मैंने आपको कई बार बताया है कि रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, ये तो बहुत बार मैंने आपको क्लास में कराया है कि सिद्ध करिए कि रूट टू एक अपरिमेय संख्या है, और मैंने कहा भी था कि ये आपको आना ही है। और दूसरा पार्ट इसका हालांकि सरल है, तो चलिए हम तो दोनों पार्ट का आपको एक बार फिर से करा देते हैं। सिद्ध करेंगे कि रूट टू एक अपरिमेय संख्या है। तो इसको हम कैसी विधि से करते हैं? इसको हम विरोधाभास विधि से करा करते हैं कि रूट टू एक अपरिमेय संख्या, इसको हम किस विधि से करते हैं? विरोधाभास विधि से, है ना। तो आज भी हम इसको विरोधाभास विधि से ही करेंगे। तो क्या करते हैं विरोधाभास विधि को करने के लिए? सबसे पहले हम मान लेते हैं कि मान लिया कि रूट टू एक परिमेय संख्या है, उल्टा मान करके चलते हैं। तो सबसे पहले सिद्ध करने के लिए इस तरीके से शुरू होता है, हम देखेंगे माना अंडर रूट टू एक परिमेय संख्या है। तो आप अंडर रूट टू को एक परिमेय संख्या मान लेते हैं तो under root two is equals to परिमेय संख्या है तो आप क्या मान लेंगे? P बटे क्यू के रूप की संख्या, जहाँ P तथा Q सह अभाज्य पूर्णांक हैं। ठीक है? तो यहाँ पे P और Q क्या है? सह अभाज्य पूर्णांक। अब आपको करना क्या है? तो रूट टू बराबर P बटे क्यू है। ठीक है, सह अभाज्य पूर्णांक है मतलब कि P और Q का जो गुणनखंड है, जो उभयनिष्ठ गुणनखंड है, वो एक है। या आप लिख सकते हैं, अर्थात P तथा Q का HCF एक है। ये आप लिख सकते हैं, ठीक ना? चलिए अब क्या करेंगे, तो आपके पास क्या दिया है, रूट टू बराबर पी बटे क्यू, ये दिया गया है। इसको समीकरण नंबर एक ले लें। अब आप क्या कर दें, वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो वर्ग आप करेंगे तो रूट टू का वर्ग कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, और p का वर्ग पी स्क्वायर और q का वर्ग क्यू स्क्वायर। तो यहाँ से आप लिख सकते हैं क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर बटे टू, ठीक है, क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर बटे टू। मैंने आपको क्या बताया था कि पी और क्यू क्या है, पूर्णांक है, और किसी वर्ग का भी पूर्णांक क्या होता है, पूर्णांक ही होता है। तो आप क्या देख रहे हैं कि ये भी पूर्णांक है, ये भी पूर्णांक है, और ये भी क्या है, पूर्णांक है। मतलब क्या बन रहा है कि पूर्णांक बटे पूर्णांक बराबर आपको पूर्णांक ही मिल रहा है। और पूर्णांक बटे पूर्णांक बराबर पूर्णांक मतलब नीचे वाली संख्या जो होगी ऊपर वाली संख्या को विभाजित करेगी, अर्थात क्या लिख सकते हैं, दो, ठीक है ना, पी स्क्वायर का भाजक होगा, मतलब विभाजित करेगा। दो किसको विभाजित करेगा, पी स्क्वायर को। ऐसे लिखिए, दो पी स्क्वायर को विभाजित करेगा, विभाजित करेगा। और जो संख्या किसी के वर्ग को विभाजित करती है, जैसे दो है, किसको विभाजित कर रहा है, पी स्क्वायर को। इसका मतलब आप लिख सकते हो दो पी गुणे पी को विभाजित करेगा, तो किसी ना किसी पी को तो काटेगा अगर पहली बार काटेगा तो, अर्थात दो किसको विभाजित करेगा, पी को विभाजित करेगा, ठीक है ना। मतलब दो किसको विभाजित करेगा, पी को, ठीक है ना। तो दो पी को विभाजित करेगा। तो क्या मान सकता हूं मैं कि मान लीजिए दो जो है पी को विभाजित कर रहा है कितने बार, एम बार। माना P को दो ने विभाजित किया, कितने बार? M बार, है ना? तो P बराबर कितना आ जाएगा? तिर्यक गुणा कर दीजिए, P बराबर हो गया टू एम। M क्या है? जहां m पूर्णांक है। M क्या है? पूर्णांक है। ये आ गया m, ठीक है। यहाँ पे m क्या आ गया? पूर्णांक। अच्छा, इसको समीकरण दो लेना था, ये मैं भूल गया था आपको बताना। तो इसको आपको क्या लेना है? समीकरण दो लेना है। क्लियर? चलिए, अब समीकरण दो लेने के बाद आगे बढ़ते हैं। तो p बराबर टू एम हो चुका है। समीकरण दो से, समीकरण दो से, तो समीकरण दो क्या है हमारे पास? समीकरण दो हमारे पास p square बराबर है क्यू स्क्वायर बाई टू, यही था ना समीकरण नंबर दो? हाँ, नहीं, उल्टा लिख दिया मैंने, क्यू स्क्वायर बराबर P square by two, Q square equal to P square upon two. तो क्यू स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर मतलब टू एम का वर्ग बटे दो, ठीक है ना। तो क्यू स्क्वायर बराबर टू एम का वर्ग यानी कि दो का वर्ग चार और एम स्क्वायर और बटे कितना दो, ठीक है ना। तो दो एम का स्क्वायर दो से काट दीजिए, ये कट गया दो बार, तो क्यू स्क्वायर बराबर कितना आ गया अपने पास में टू एम स्क्वायर, क्लियर। तो यहाँ से एम स्क्वायर बराबर कितना आ गया क्यू स्क्वायर बाई टू, ये देख लीजिए। अब क्या हो रहा है यहाँ पे, एम स्क्वायर बराबर क्यू स्क्वायर बाई टू आ रहा है और क्यू की स्क्वायर क्या है, पूर्णांक है, टू भी क्या है, पूर्णांक है, एम स्क्वायर भी क्या है, पूर्णांक है, मतलब पूर्णांक बटे पूर्णांक बराबर पूर्णांक आ रहा है। फिर से है ना, क्या हो रहा है, पूर्णांक बटे पूर्णांक बराबर पूर्णांक। तो लिख सकते हैं अतः दो किसको विभाजित करेगा, क्यू स्क्वायर को विभाजित करेगा। दो किसको विभाजित करेगा, क्यू स्क्वायर को। अब जब दो क्यू स्क्वायर को विभाजित करेगा तो दो क्यू को विभाजित करेगा, करेगा ना, बिल्कुल करेगा, दो क्यू को विभाजित करेगा। देखिए अभी यहां पर पहले दो किसको विभाजित कर रहा था, पी को, ये वाली लाइन देखिए, दो किसको विभाजित करेगा, पी को, और यहां पे किसका आ गया कि दो किसको विभाजित कर, विभाजित करेगा, क्यू को। तो लिखेंगे अर्थात, अर्थात दो पी तथा क्यू का उभयनिष्ठ गुणनखंड है, ठीक है ना, उभयनिष्ठ गुणनखंड है, ठीक है ना। तो अभी हमने क्या मान के चले थे, हम ये मान के चले थे शुरू में कि P और Q क्या हैं, सह अभाज्य हैं, मगर ये बात गलत साबित हो गई। P और Q का उभयनिष्ठ गुणनखंड कौन है, दो है, मतलब दो इसको भी काटेगा और दो इसको भी काटेगा, क्योंकि दोनों का उभयनिष्ठ गुणनखंड है। और हमने क्या देखा था कि उभयनिष्ठ गुणनखंड कौन रहा था, पहले एक था, एच सी एफ यानी कि वही उभयनिष्ठ गुणनखंड जो है एक है, मगर अभी यहाँ पे क्या आ रहा है, दो आ रहा है, दो दोनों को काट रहा है। इस स्थिति को क्या कहते हैं, विरोधाभास। तो लिखेंगे यह विरोधाभास की स्थिति है। कैसी स्थिति है, विरोधाभास की, कुछ हमने माना कुछ और कुछ और हो गया, मतलब उल्टा हो गया, है ना। अतः अंडर रूट टू कैसी संख्या होगी, एक अपरिमेय संख्या, ठीक है ना। हम जो परिमेय संख्या लेके चले थे वो नहीं होगा। अतः अंडर रूट टू कैसी संख्या होगी, एक अपरिमेय संख्या होगी। जी हाँ, तो अंडर रूट टू को आपको एक अपरिमेय मानना है। शुरू में आप क्या मान के चले थे, देखिए शुरू में आप परिमेय मान के चले थे, तो आपको परिमेय नहीं लेना है, अब आपको क्या लेना है, अपरिमेय, क्योंकि आप साबित कर चुके हैं कि ये अपरिमेय है, ठीक है ना। चलिए अब अगले सवाल की ओर चलते हैं। इसका अगला पार्ट जो है, जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृत संख्या n के लिए, क्या कह रहा है, जांच कीजिए कि किसी प्राकृत संख्या n के लिए क्या सिक्स की पावर n अंक जीरो पर समाप्त हो सकता है। ठीक है, इसको हम पूरा हल करेंगे आपके लिए। क्या कह रहा है, जांच कीजिए कि किसी प्राकृत संख्या n के लिए क्या सिक्स की पावर n अंक जीरो पे समाप्त हो सकता है कि नहीं हो सकता है। ये हमको पता करना है कि हमको कि अगर क्या किसी संख्या n के लिए, प्राकृत संख्या n के लिए क्या सिक्स की पावर n जीरो पे समाप्त हो सकता है कि नहीं हो सकता। तो माना संख्या को हमने मान लिया x, x बराबर सिक्स की पावर n, जहां n क्या है, n कोई प्राकृत संख्या है, n कोई प्राकृत संख्या है। अब देखिए बेटा, n प्राकृत संख्या है, अच्छी बात है, ठीक है। देखो अब सिक्स की पावर n को, सिक्स को मैं क्या लिख सकता हूं, दो, सॉरी सिक्स का आप वो कर दीजिए अभाज्य गुणनखंड, तो क्या हो जाएगा दो गुणे तीन की पावर n, ठीक है ना। सिक्स का अभाज्य गुणनखंड कितना आएगा, पहले दो से जाएगा फिर तीन से जाएगा, तो दो गुणे तीन, और पावर n लगी थी तो पावर n। जब आप इसको खोल देंगे तो ये क्या बन जाएगा, दो की पावर n गुणे तीन की पावर n, ये बन जाएगा, ठीक है ना, दो की पावर n और तीन की पावर n। देखिए अब एक चीज जानिए कि दस कब बनता है, दस ज़ीरो कब आएगा? ज़ीरो तब आएगा जब दस बनेगा, और दस बनने के लिए आपके पास गुणनखंड के रूप में दो तथा पाँच होना अनिवार्य है, ठीक ना। दस बनेगा तभी ज़ीरो मिलेगा। तो यहाँ पे गुणनखंड में दो तथा पाँच, कम से कम एक पाँच होना अनिवार्य है, है ना। तो क्या लिखेंगे, चूंकि x के गुणन खंड में पाँच का कोई भी पद नहीं है, पद नहीं है, समझ गए, पाँच का कोई भी पद नहीं है। भाई जब दो है तो दो गुणे पाँच बनेगा तभी तो दस होगा, और जब पाँच है ही नहीं है तो क्या ये कभी जीरो पे समाप्त होगा? अतः यह किसी भी स्थिति में शून्य पर समाप्त नहीं होगा, ठीक है ना। तो ये जीरो पर समाप्त कभी नहीं हो सकता है, ठीक है ना। तो यहीं पर यह सवाल खत्म हो जाता है। जांच कीजिए कि क्या किसी प्राकृत संख्या n के लिए छः की पावर n zero पर समाप्त होगा? उत्तर है नहीं, जीरो पर समाप्त नहीं हो सकता। चलिए अब तीसरा सवाल आता है, सवाल क्रमांक 20 कर लें हम लोग। सवाल क्रमांक 20 तो बहुपद का सवाल है ये, बहुत ही सरल सवाल। देखिए क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में, बहुपद x square plus seven x plus ten के शून्यक ज्ञात कीजिए। तो पहले तो आपको शून्यक ज्ञात करना है और फिर उसके बाद में आपको शून्यक तथा गुणांकों के बीच में संबंध स्थापित करना है। तो आपके पास जो बहुपद है वो क्या दिया है, सबसे पहले बहुपद को p लेते हैं, पी एक्स बराबर x square plus seven x plus ten. अब आप जानते हैं यहाँ पे कि इसको सबसे पहले हम a x square plus b x plus c से तुलना कर लेते हैं। ए का मान यहाँ पे एक है, बी का मान यहाँ पे सेवन है, सी का मान यहाँ पे दस है। क्या करते हैं, शुरू वाले और लास्ट वाले का गुणा कर देते हैं। तो गुणा करने पर कितना आना चाहिए, दस एक कम दस, और जोड़ने पर कितना आना चाहिए, सात, है ना। तो ये काम रफ का है आपके। तो ऐसे दो नंबर क्या होंगे जिनमें गुणा करने पर दस आए, जोड़ने पर सात, तो दो और पाँच। तो संख्या बन जाएंगी एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस पाँच एक्स प्लस दस। तो x आपने कॉमन ले लिया तो x plus दो, और फिर यहाँ आपने पाँच कॉमन ले लिया तो x plus दो, ठीक है ना। तो क्या बन गया गुणनखंड, x plus दो कॉमन आ गया तो x plus दो x plus पाँच। अब शून्य ज्ञात करना है तो शून्य ज्ञात करने के लिए क्या करते हैं, जो px का मान होता है उसको किससे तुलना करते हैं, शून्य से, शून्यक के लिए, है ना। शून्यक के लिए px का मान किससे तुलना करते हैं, शून्य से। ये मैं मिटा देता हूं, इसका काम निकल गया अपना।
तो शून्यक निकालने के लिए हम px का मान शून्य से तुलना कर देते हैं। तो px बराबर जीरो, तो px का मान यहाँ पे कितना आया है, यही तो है x plus two x plus five. तो x plus two और x plus five बराबर जीरो, तो x plus two बराबर जीरो अथवा या और x plus five बराबर जीरो। तो x बराबर जीरो माइनस टू यानी कि माइनस टू और x बराबर जीरो माइनस फाइव यानी माइनस फाइव। तो x का मान या तो माइनस टू होगा या क्या होगा, माइनस फाइव, ठीक है ना। अब इसको ले लो अल्फा, एक रूट कहला जाता है अल्फा और एक रूट कहला जाता है बीटा माइनस फाइव। अब क्या करना है, गुणांकों के बीच संबंध की सत्यता करना है हमको, ठीक ना। तो गुणांकों में संबंध, अब अगला टॉपिक क्या बनेगा यहीं पर सॉल्व करने के लिए, गुणांकों तथा मूल, मूल भी बोलते हैं इसको और शून्यक भी बोलते हैं, शून्यक, गुणांकों तथा शून्यकों में संबंध, ठीक है। तो पहला संबंध क्या होता है, पहला संबंध होता है अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है माइनस बी अपॉन ए। अब आप कहोगे सर ए बी कहाँ से आ गया? बेटा शुरू में जब हमने तुलना कराई थी आपको, किसकी तुलना कराई थी, x square plus seven x plus ten की तुलना कराई थी, किसके साथ, A x square plus B x plus C के साथ, है ना। तो बेटा ए का मान कितना है एक, बी का मान है सेवन और सी का मान है दस। ये अब आपको लिखना पड़ेगा, है ना। तुलना करने के लिए ए का मान एक, बी का मान सेवन और सी का मान दस, ठीक है। तो अब चलिए क्या निकालना है, अल्फा प्लस बीटा। तो अल्फा का मान कितना आया है माइनस टू, बीटा का मान कितना आया है माइनस फाइव, बहुत बढ़िया, और एक है ना, तो कितना हो गया माइनस दो और माइनस पाँच हो गया माइनस सात, और यहाँ पे इम्प्लाइज का चिन्ह लगा देना, इसको इम्प्लाइज बोलते हैं ना। जब एक बराबर लगा रहता बीच में कहीं तो इम्प्लाइज आता, मतलब इसके आगे बराबर माइनस का बी। देखिए जरा क्वेश्चन में बी कितना है सात है और ए कितना है एक है, तो माइनस का सात हो जाएगा और ए का मान एक, तो सात एक कम माइनस सात, तो ये देखिए बिल्कुल हो गया। तो क्या कह सकते हैं इसको हमने, सत्यता की जांच कर दी हमने, तो वेरीफाइड मतलब सत्य है, है ना, सत्यापित हुआ, क्योंकि दोनों पार्ट इसके बराबर हैं तो यही तो कहते हैं सत्यापित हुआ, सत्य पाया गया, है ना, सत्यापित हुआ। अब दूसरा सत्यापन करते हैं। दूसरा सत्यापन का होता है मूलों में गुणनफल, शून्यकों का गुणनफल क्या होना चाहिए, सी अपॉन ए के बराबर। तो शून्यक कितने कितने आए हैं, माइनस दो और गुणे माइनस पाँच, और सी देखो भैया तो माइनस दो माइनस पाँच माइनस माइनस प्लस आएगा दस। अब देखो सी कितना है, तो सी यहाँ पे सवाल में कितना है क्वेश्चन में दस है और ए कितना है एक है, दस बटे एक कितना आ रहा है दस, तो दायां पक्ष और बायां पक्ष बराबर है बिल्कुल, तो लिख देंगे सत्यापित हुआ, चलिए तो बहुत बढ़िया तरीके से हमने दोनों पार्ट कर लिए हैं, ये भी सत्यापित हुआ और दूसरा भी सत्यापित हुआ, ठीक है ना। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए अब आपको, ये दोनों क्या हो गए, सत्यापित हो गए। अगले सवाल की ओर चलते हैं, प्रश्न क्रमांक 20 का दूसरा पार्ट ये लीजिए, ठीक है ना। दूसरा पार्ट क्या है, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह और दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस चौबीस को हल कीजिए और इससे m का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए y बराबर एम एक्स प्लस थ्री हो। चलिए, तो ये किसका सवाल है, ये ये रैखिक समीकरण युग्म वाला सवाल है ना, दो चरों में रैखिक समीकरण, चैप्टर नंबर तीन का सवाल है ये। चलिए क्या कह रहा है देखिए, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह और दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस चौबीस। तो पहला समीकरण लिख लीजिए प्यार से, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह है पहला समीकरण, और दूसरा समीकरण है दो एक्स माइनस चार वाई बराबर माइनस का चौबीस। तो पहले इसको हल कर दो। तो देखिए दोनों एक्स, दो एक्स दो एक्स हैं, तो सीधे सीधे क्या कर दो, घटाने पर, क्योंकि अपने आप क्या हो जाएँगे, विलोपित हो जाएँगे, है ना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये माइनस हो जाएगा, माइनस का चिन्ह प्लस हो जाएगा, और ये भी क्या हो जाएगा, प्लस। तो दो एक्स से दो एक्स कैंसिल, और तीन एक्स प्लस चार वाई कितना हो गया, सात वाई, और ग्यारह और चौबीस कितना हो जाएगा, पैंतीस। तो y का मान कितना हो गया, पैंतीस बटे सात, यानी कि सात पने पैंतीस, पाँच। तो y का मान पाँच आ गया। बहुत बढ़िया। अब x का मान निकालना है, तो समीकरण एक लेना था इसको और दो लेना था इसको, जो कि मैं भूल गया था। तो y का मान पुट कर दो समीकरण एक में या दो में, जिसमें मन करे पुट कर दो। मैं किसमें पुट कर देता हूँ, एक में। तो मैं लिख देता हूँ समीकरण एक से। क्या है समीकरण एक, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर ग्यारह। तो दो एक्स प्लस तीन गुणे वाई, वाई का मान कितना आ गया है, पाँच बराबर ग्यारह। तो दो एक्स प्लस पंद्रह बराबर ग्यारह, तीन गुणे पाँच पंद्रह हो गया। तो दो एक्स बराबर ग्यारह माइनस पंद्रह, तो दो एक्स बराबर ग्यारह में पंद्रह माइनस हो गया, कितना हो गया, माइनस चार। तो एक्स बराबर माइनस चार बटे दो, दो दूने चार, कितना आ गया, माइनस टू। ओके, तो x का मान कितना आ चुका है बच्चों, x बराबर माइनस टू। बहुत बढ़िया, x का मान हमारा आ चुका है माइनस टू, ठीक है ना। X का मान माइनस टू आ गया, y का मान पाँच आ गया। अभी हल नहीं हुआ है, अभी कह रहा है m का मान ज्ञात करो। X का मान आ गया, y का मान ज्ञात हो गया, आ गया। तो x का मान कितना आया है जरा देखो, x का मान आया है माइनस टू, y का मान आया है पाँच। X बराबर माइनस टू, y बराबर पाँच। क्या ज्ञात करना है, m का मान ज्ञात करना है, जिसके लिए y बराबर एम एक्स प्लस थ्री है। तो क्या दिया है, y बराबर चलिए मैं यहीं पर हल कर देता हूँ नीचे। क्या बोल रहा है, y बराबर है m x plus three, m x plus three. अब आपको m का मान ज्ञात करना है, तो y का मान पाँच आ चुका है, m का मान पता नहीं, x का मान कितना है माइनस दो और प्लस थ्री, ठीक है ना। चलिए m का मान निकालना, ये कितना हो जाएगा माइनस टू एम हो जाएगा, क्योंकि टू का m से मल्टीप्लाई माइनस टू एम, और पाँच इधर है, इधर से तीन जाएगा तो बन जाएगा माइनस, तो पाँच माइनस दो कितना आ गया, माइनस टू आ जाएगा, बराबर माइनस टू एम। तो m को रोक लेंगे तो दो की इधर जाएगा माइनस दो, इसमें जाएगा अपॉन में, तो दो अपॉन यानी कि बटे माइनस दो, तो काट दो भैया, तो दो एक कम दो और माइनस ऊपर आ जाएगा, तो m का मान कितना आ गया माइनस वन। यही पूछा गया था क्वेश्चन में कि m का मान ज्ञात कीजिए, तो m का मान कितना आ जाएगा माइनस एक, है ना। तो ये देखिए m का वह मान, तो आंसर m का मान कितना आ गया माइनस एक है इसके m का मान, ठीक है ना। तो जो m का मान फाइनली हमको निकालना था वो कितना आ गया माइनस एक। यही हमको बोला गया था कि m का मान ज्ञात कीजिए। चलिए बहुत बढ़िया, तो ये क्वेश्चन भी हमारा बीसवां भी हो गया। हम धीरे धीरे हम अंत की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। दो अंकों की संख्या, चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस अब मैं कराने वाला हूँ। दोनों क्वेश्चन बड़े ही मस्त हैं, ज़बरदस्त हैं, टाइम लेने वाले क्वेश्चन हैं। करते हैं भाई क्वेश्चन दोनों हम। चलिए देखिए क्या कह रहा है, दो अंकों की संख्याओं के, दो अंकों की संख्या के अंकों का योग नौ है। चलिए तो सबसे पहले दो अंकों की संख्या, ऐसे सवाल हम कैसे करते हैं, ऐसे सवाल करने के लिए हम इकाई के और दहाई के अंक मान लेते हैं। माना इकाई का अंक क्या है, x है, इकाई का अंक क्या है, x है, ठीक है ना। और दहाई का अंक कितना मान लिया भैया, दहाई का अंक y है, है ना, x y है। तो जो संख्या होगी मैंने आपको बताई थी, यही है मेन पंच। संख्या जो होगी वो क्या होगी, इकाई का अंक का स्थानीय मान एक होता है तो x हो जाएगा, और दहाई के अंक का स्थानीय मान y होता है तो दस वाई हो जाएगा। तो संख्या क्या बनेगी, ten y plus x, ten y plus x, ये संख्या बन गई। क्या कह रहा है, पहली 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 चीज क्या दी गई, दो अंक की संख्याओं के अंकों का योग नौ है। तो प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार पहली कंडीशन क्या दी गई है कि दोनों के अंकों का योग x plus Y, क्योंकि अंक कौन कौन है, x और y, x और y दोनों का योग नौ है। समीकरण नंबर एक बना के रख लो। अब क्या कह रहा है, इस संख्या का नौ गुना संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का दो गुना है। देखो भाई, कह रहा है जो आपके पास ओरिजिनल संख्या है उसका नौ गुना और जो पलटने पर बनी है, है ना, वो पलटने पर बनी संख्या का कितने गुना है, दो गुना। अब अच्छे समझना इस लाइन को। अगर आपके पास पहली जो संख्या है उसमें दहाई का अंक y है और इकाई का अंक x है, तो जो संख्या बनती है वो क्या बनती है, दस वाई धन x। अगर अंक पलट दोगे तो x यहाँ आ जाएगा और y यहाँ आ जाएगा, तो संख्या क्या बन जाएगी, एक्स वाई। तो नई संख्या क्या लिखी जाएगी, दस एक्स प्लस वाई अंक पलटने पर, है ना। तो अगर अंक पलटने पर नई संख्या, इकाई को दहाई और दहाई को इकाई, जैसे तिरसठ है, तिरसठ को पलट दोगे तो क्या हो जाएगा, छत्तीस, है ना, समझने के लिए। तो अंक पलटने पर पर नई संख्या क्या बनेगी भैया, अंक पलटने पर जो नई संख्या बनेगी वो बनेगी ये वाली ten x plus y, ten x plus y ये बनेगी। अब देखो प्रश्नानुसार फिर से प्रश्न क्या कह रहा है, प्रश्न कुछ कह रहा है वो पढ़ो। प्रश्न कह रहा है कि इस संख्या का नौ गुना संख्या के अंकों पर पलटने वाली बनी संख्या का दो गुना है। मतलब जो ओरिजिनल संख्या आपके पास है उसका नौ गुना। ओरिजिनल संख्या क्या है, दस वाई प्लस एक्स, तो नौ गुना किसका, ओरिजिनल संख्या का, दस वाई प्लस एक्स का, जो सही संख्या हमको दी गई है। ये काहे के बराबर है, दो गुने के। कौन, किस चीज के दो गुने के, पलटने पर बनी संख्या के। पलटने पर बनी संख्या कौन सी है, दस एक्स प्लस वाई। समझो यही है मेन समीकरण। ओरिजिनल संख्या, वास्तविक जो संख्या आपके पास सही में उसका नौ गुना पलटने के बाद बनी संख्या के दो गुने के बराबर है, तो दो गुना कर दिया। अब इसको हल कर दो, नौ गुणे दस बराबर नब्बे एक्स ना नब्बे वाई आएगा, नाइन्टी वाई नब्बे वाई प्लस नौ एक्स बराबर दो दाहम बीस एक्स प्लस दो वाई, ठीक है। तो नब्बे वाई, ठीक है। अब इसको कैसे करोगे, इसको ऐसे जमा लो कि एक तरफ आ जाए, है ना। तो देखो नौ एक्स है, नौ एक्स है और माइनस बीस एक्स यहाँ बुला लाओ, ठीक है, और प्लस नब्बे वाई तो है ही है, नब्बे वाई है ही है, उधर से माइनस दो वाई को बुला लाओ, बराबर कितना हो गया, जीरो, बराबर कितना, जीरो हो गया, ठीक ना। चलो ठीक है, बहुत बढ़िया। तो अपने पास नौ में से बीस जाएगा, कितना बनेगा, नौ में से बीस गया तो माइनस का ग्यारह एक्स और प्लस का कितना, नब्बे में से दो गए सो अठासी वाई, बराबर ज़ीरो। माइनस का ग्यारह एक्स और अट्ठासी वाई बराबर कितना? ज़ीरो। तो यदि तुम यहाँ से माइनस ग्यारह कॉमन ले लोगे तो क्या बचेगा एक्स, और धन में से ऋण कॉमन लोगे तो क्या बचेगा? ऋण आठ वाई बराबर ज़ीरो। तो x माइनस आठ वाई बराबर ज़ीरो बटे माइनस ग्यारह, ज़ीरो से जो टकराएगा खुद ज़ीरो हो जाएगा। X माइनस आठ वाई ज़ीरो में किसी का भी भाग दोगे कितना आ जाएगा? ज़ीरो। तो दो समीकरण हमारे पास बन गए, ये दूसरा समीकरण हमारे पास आ गया। एक समीकरण तो हमारे पास है ही है x प्लस वाई बराबर नौ, और दूसरा समीकरण x माइनस आठ वाई बराबर ज़ीरो। चलिए समीकरण एक और दो को हल करने पर, समीकरण एक और दो को हल करने पर, यहीं पर हल कर देता हूं, है ना, इस जगह पे। तो लिखूंगा मैं कि समीकरण एक तथा दो को हल करने पर, करने पर कैसे हल होगा? पहला समीकरण क्या है? X प्लस वाई बराबर नौ है। दूसरा समीकरण क्या निकला है? X माइनस आठ वाई बराबर ज़ीरो। तो एक काम करो, दोनों को क्या कर दो, घटा दो। घटाने पर क्यों घटा रहे हो? क्योंकि घटाओगे तो x से x कर कैंसिल हो जाएगा, तो ये कैंसिल हो गया x से x, y प्लस आठ वाई बराबर नौ वाई, और ये भी माइनस ज़ीरो, तो नौ वाई में से ज़ीरो गए तो नौ ही आएगा, तो y बराबर नौ एक कम नौ, नौ में से नौ का भाग दे दिया, y का मान कितना आ गया? एक आ गया, ठीक है ना। चलिए एक आ गया। अब अपन को क्या चाहिए है? x चाहिए है, तो समीकरण एक में रख दो, समीकरण एक से y का मान एक से क्या है? X प्लस वाई बराबर नौ है, तो x प्लस वाई का मान एक बराबर नौ, तो x बराबर नौ माइनस एक यानी कि कितना हो गया? आठ। तो x का मान कितना आ गया? आठ आ गया। अब हमको संख्या निकालनी है क्योंकि प्रश्न ने कहा है वह संख्या, तो ओरिजिनल संख्या कितनी है हमारी? टेन वाई प्लस एक्स, है ना। तो ओरिजिनल संख्या जो है हमारे पास है, संख्या जो है हमारे पास वो कितनी है? दस वाई धन एक्स। तो दस वाई का मान कितना आया है? एक आया है, और x का मान कितना आया है? आठ आया है। आया है कि नहीं आया? देख लो, y का मान एक है और x का मान आठ, तो दस एकम दस और प्लस आठ, तो ओरिजिनल संख्या आपकी क्या हो गई? अठारह, है ना। तो अंक पलटने पर क्या बनेगी? इक्यासी बनेगी, मगर ये पूछा नहीं है तो कोई मतलब का नहीं है, समझा दिया मैंने ऐसे ही। तो जो आपकी ओरिजिनल संख्या, मतलब कि आपकी जो मूल संख्या है, जो मुख्य संख्या थी आपकी, वो कितनी बनेगी? अठारह, ठीक है ना। तो ये थोड़ा बड़ा होता है सवाल, जो अंक पलटने वाला सवाल आता है ये थोड़ा बड़ा होता है, ठीक है ना। इसको आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपसे बनने लगेगा। इसकी प्रैक्टिस करिए दो चार बार, बिना दो चार बार प्रैक्टिस करे किसी को नहीं आता ये, है ना। तो x बराबर आठ आ गया और y बराबर एक आ गया और संख्या क्या आ जाएगी? अठारह, ठीक है ना। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। हाँ, अगला सवाल देखिए, अगला सवाल वर्ग समीकरण का लग रहा है मुझे।
हम्म कैसे करेंगे देखिए अगला सवाल वर्ग समीकरण का। दो ऐसी संख्याएँ, ऐसी दो संख्याएँ ज्ञात कीजिए जिनका योग 27 हो और गुणनफल बयासी हो। अब हमको दोनों संख्या नहीं पता तो मानना पड़ेगा। माना एक संख्या x है, क्या कितनी मान लो भैया, x मान लो, तथा दूसरी संख्या, संख्या क्या मान लो, y मान लो। अब पहली कंडीशन क्या दे रखी है, प्रश्नानुसार दोनों संख्याओं का योग 27 है, तो x प्लस वाई बराबर 27, तो y बराबर कितना हो जाएगा, 27 माइनस एक्स, y बराबर हो जाएगा 27 माइनस एक्स, पहली चीज है ना, दोनों का योग 27 है तो 27 माइनस एक्स हो जाएगा। अब कह रहा दोनों का गुणनफल एक सौ बयासी है, है ना, दोनों का गुणनफल एक सौ बयासी है, तो प्रश्नानुसार अगेन दोनों का गुणनफल एक सौ बयासी है, यानी x गुणे y बराबर एक सौ बयासी, तो x गुणे y बराबर एक सौ बयासी, तो कैसे एक सौ बयासी, x गुणे y बराबर एक सौ बयासी है, तो यहाँ से x और y का मान तो मैंने निकाल लिया है, कितना है 27 माइनस एक्स बराबर एक सौ बयासी। अब इसको हल कर दें तो ये कितना हो जाएगा, सत्ताईस एक्स माइनस एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ बयासी। अब थोड़ा इधर का उधर कर लीजिए तो आसानी हो जाएगी आपको, है ना, थोड़ा इसको दाएं बाएं कर लीजिए तो समझ में आ जाएगा, आसानी से हल हो जाएगा। तो देखिए एक्स स्क्वायर अभी कहाँ है बेटा, एक्स स्क्वायर आपका अभी दाएं तरफ है, तो इधर पे क्या करिए, एक सौ बयासी माइनस एक्स स्क्वायर इधर आएगा दाएं तरफ तो प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, पहले बाएं में था, और प्लस सत्ताईस एक्स यहाँ जाएगा तो माइनस सत्ताईस एक्स और प्लस एक सौ बयासी, इधर कुछ नहीं बचा तो जीरो, ठीक ना। थोड़ा सा इसको मैं राइट साइड से लिखता हूँ, लेफ्ट साइड से, तो क्या हो जाएगा देखिए, यहाँ पे कुछ नहीं बचा तो जीरो हो जाएगा, इधर एक्स स्क्वायर चला जाएगा या दाएं साइड में प्लस हो गया और माइनस सत्ताईस एक्स हो गया और माइनस एक सौ बयासी, ठीक है ना। अब इसको पलट करके लिख दो थोड़ा सा, तो एक्स स्क्वायर माइनस सत्ताईस एक्स और प्लस एक सौ बयासी है, सॉरी एक सौ बयासी तो पहले से था ना, तो प्लस ही रहेगा बराबर जीरो। तो देखिए ऐसे दो नंबर ढूंढने हैं आपको, गुणा करने पर कितना है एक सौ बयासी और जोड़ने घटाने पर सत्ताईस, मध्य पद वितरण विधि, ठीक है ना। तो ऐसे दो नंबर कौन कौन से होते हैं, चौदह और तेरह। आप देख लें चौदह और तेरह को जोड़ लीजिए सत्ताईस आ जाएगा। तो हम यहाँ पे नंबर क्या बनाएंगे, क्योंकि माइनस हमको लाना है तो एडजस्ट करेंगे हम माइनस चौदह एक्स और माइनस का तेरह एक्स और प्लस का एक सौ बयासी बराबर जीरो, क्योंकि माइनस चौदह और माइनस तेरह का गुणनफल करके देख लो आप, है ना। मैं कैलकुलेटर से कर देता हूँ यहाँ पे आपको। देखिए क्या करना है, चौदह गुणे तेरह, देखिए जरा एक सौ बयासी आ चुका है, तो गुणा कितना आ चुका है एक सौ बयासी, और जोड़ेंगे तो दिख रहा माइनस चौदह माइनस तेरह कितना आएगा माइनस सत्ताईस, ठीक है।
x common ले लिया आपने तो क्या बन गया x minus चौदह, फिर यहाँ से माइनस तेरह कॉमन ले लिया, क्या बन गया x minus चौदह again equal to zero. Common ले लीजिए इन दोनों पार्ट को, x minus चौदह एक्स माइनस तेरह इक्वल टू जीरो, आंसर आएगा x equal to चौदह या x equal to तेरह। दो पार्ट में आंसर बन गया, या तो x equal to चौदह आएगा या x equal to तेरह आएगा, ठीक ना। तो यही हल करना था। तो दो संख्याएं क्या होंगी जिनका गुणनफल सत्ताईस है, जिनका योग सत्ताईस है, तो वो उत्तर क्या होंगे चौदह और तेरह। तो जो दो संख्याएं आपकी बन रही हैं वो क्या बन रही हैं, एक चौदह बन रही है और एक तेरह बन रही है। चलिए, तो ये भी सवाल हमारा हो चुका है, क्वेश्चन नंबर इक्कीस समाप्त। अब क्वेश्चन नंबर बाईस बचा और तेईस बचा, दो पार्ट हैं। तो बाईस का पहले हम करते हैं कंप्लीट। चलिए, क्वेश्चन थोड़े से बड़े हो रहे हैं, और हो भी क्यों ना, क्योंकि चार मार्क्स वाले क्वेश्चन है तो थोड़ा बड़े तो होंगे ही बच्चों। चलिए, क्या कह रहा है ये क्वेश्चन, किसी एपी के चौथे और आठवें पद का योग चौबीस तथा छठे और दसवें पदों का योग चवालीस है, तो एपी के प्रथम तीन पद ज्ञात कीजिए। चलिए ठीक है, तो कभी भी एपी का सवाल है तो सबसे पहले क्या करना पड़ता है, माना एपी का, एपी यानी समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए तथा सर्वांतर कितना है भैया, डी है, ठीक है ना। अब क्या दे रखा भाई आपको, कह रहा है चौथे और आठवें पदों का योग चौबीस है, तो पहली शर्त दे रखी है चौथा पद और भाई साहब आठवें पद का योग जो है चौबीस है। अच्छी बात है। अब आपने पता है कि चौथा पद क्या होता है, ए प्लस थ्री डी, क्योंकि एनवे में आता है एन माइनस वन, तो चौथे में आएगा फोर माइनस वन ने ए प्लस थ्री डी। आठवां पद कितना होगा, ए प्लस सेवन डी बराबर चौबीस। चलो सवाल हल कर लो, ए प्लस ए कितना हो गया टू ए, और three D plus seven D कितना हो गया भैया दस डी बराबर चौबीस। दो कॉमन ले लो यहाँ से, तो ए प्लस पाँच डी बराबर चौबीस, तो ए प्लस पाँच डी बराबर चौबीस में दो का भाग चला जाएगा, तो बारह दूने चौबीस, तो ए प्लस पाँच डी बराबर बारह, समीकरण नंबर एक। ये हो गई पहली बात, ठीक है ना। चौथे और आठवें पद का योग चौबीस है। अब कह रहा छठवें और दसवें पद का योग, तो चलो इसको भी बना लो। तो छठवां पद ए सिक्स और दसवां पद ए दस बराबर कितना दिया भैया, चौवालीस दिया है। तो छठवां पद क्या होगा, ए प्लस पाँच डी, दसवां पद क्या होगा, ए प्लस नौ डी बराबर चवालीस। तो ए प्लस ए हो गया टू ए और पाँच डी नौ पाँच चौदह डी बराबर चवालीस, दो कॉमन ले लो, ए प्लस सात डी बराबर चवालीस, तो ए प्लस सात डी बराबर चवालीस बटे दो, कितना आ गया? बाईस आ गया, है ना। तो a plus सेवन डी बराबर बाईस, समीकरण नंबर दो। अब दो समीकरण आपके पास आ चुके हैं, कुछ नहीं, अब इन दोनों को आपको हल करना है, ठीक ना। क्या करना है इनको आपको? इनको आपको हल करना है। समीकरण एक व दो को हल करने पर समीकरण एक तथा दो को हल करने पर कैसे हल करेंगे, देखिए ए और डी का मान आ जाएगा ए प्लस फाइव डी बराबर बारह पहला समीकरण, दूसरा ए प्लस सेवन डी बराबर बाईस दूसरा समीकरण। साफ देखिए ए के दोनों के गुणांक समान है तो माइनस कर दो, तो ये माइनस, ये भी माइनस, ये भी माइनस, क्या लिख दो, घटाने पर, तो माइनस करना है यानी घटाना, तो घटाया आपने तो माइनस गुणांक बराबर है तो चिन्ह बदल जाएंगे, ए से माइनस ए कैंसिल, पाँच डी में से सेवन डी गए, माइनस दो डी बराबर माइनस का दस, माइनस से माइनस कैंसिल, डी बराबर दस बटे दो, तो डी का मान कितना आ गया, पाँच। लो पहली सफलता मिल गई, डी का मान कितना आ गया, पाँच आ गया। अब डी का मान किसी भी समीकरण में रख दो तो ए का मान आ जाएगा, तो ए प्लस फाइव डी बराबर कितना है, बारह है। हम्म, तो ए प्लस पाँच और गुणे डी का मान कितना, पाँच बराबर बारह, तो ए प्लस पच्चीस बराबर बारह, तो ए बराबर बारह माइनस पच्चीस, ए बराबर कितना हो गया, माइनस तेरह, क्योंकि बारह में से पच्चीस जाएंगे, पचम पच्चीस, तो ए बराबर हो गया माइनस तेरह, ठीक है ना। चलिए अब आपको लिखना है, कह रहा प्रथम तीन पद ज्ञात करने हैं ना, प्रथम तीन पद, तो शुरू के तीन पद पहला होता है ए वन, दूसरा होता है ए टू, तीसरा होता है ए थ्री। ए वन कितना होता है ए, ए टू कितना होता है ए प्लस डी, और ए थ्री कितना होता है ए प्लस टू डी, मतलब शुद्ध में डी डी ऐड होता जाता है। तो पहला पद कितना आया है माइनस तेरह, तो अगला क्या होगा, माइनस तेरह में पाँच जुड़ जाएगा, कितना बन जाएगा माइनस आठ, ठीक है ना। और फिर क्या है, फिर है माइनस तेरह में दो टू और डी का मतलब कितना माइनस पाँच, यानी कि सॉरी प्लस पाँच है, तो दस जुड़ जाएगा, दो पंचे दस, मतलब माइनस तेरह और प्लस दस, तो कितना आ जाएगा माइनस तीन। तो जो आपकी एपी बनेगी वो क्या बनेगी, एपी पहला पद माइनस तेरह में पाँच जुड़ गए आ गया माइनस आठ, माइनस आठ में पाँच जुड़ गए माइनस तीन। तो ये एपी के आपके लगातार तीन पद, माइनस तेरह, माइनस आठ, माइनस तीन, ठीक है। तो तीन पद आपके एपी के लगातार इस प्रकार से बन जाएंगे। चलिए इसको नोट कर लीजिए। चलिए देखिए अगला सवाल, मेरे ख्याल से ये सवाल बहुत ही कम बच्चों ने किया होगा क्योंकि थोड़ा सा लेंदी है, है ना, बहुत लेंदी सवाल है। सवाल जो दिया गया है काफ़ी लेंदी सवाल है। क्या कह रहा है, यदि किसी एपी के प्रथम सात पदों का योग उनचास है और प्रथम सत्रह पदों का योग दो सौ नवासी है, तो इसके प्रथम एन पदों का योग ज्ञात कीजिए। ठीक है, चलिए मान लीजिए, तो लिखेंगे माना एपी यानी समांतर श्रेणी का प्रथम पद कितना मान लिया ए, और सर्वांतर कितना मान लिया भैया डी। ये तो आपको लेना ही पड़ेगा सवाल की शुरुआत के लिए, है ना। अब क्या कह रहा है, एपी के प्रथम सात पदों का योग, तो सात पद का योग क्या होता है, एस सेवन। एस सेवन कितना दे रखा आपको, उनचास। कितना दे रखा है, उनचास। अब देखो बेटा, आपको फॉर्मूला पता होता है एस एन का क्या होता है, एन बाई टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D, ये होता है, है ना। तो यहीं पर ये लगा दो फॉर्मूला, तो एन की जगह कितना आएगा, सात बटे दो, एन की जगह सात पद है ना, ब्रैकेट में two A plus seven minus one into D का मान कितना भैया, डी ही है, बराबर उनचास। ठीक है, बहुत अच्छे सॉल्व करना है इसको। देखो तो सेवन बाई टू ब्रैकेट में कितना बचेगा, टू ए और प्लस कितना आएगा, सिक्स डी, है ना, बराबर उनचास। अब देखो यहाँ पे करना क्या है आपको, सेवन बाई टू, यहाँ पे अंदर से दो कॉमन ले लो तो क्या बच जाएगा, दो ए बच जाएगा, यहाँ थ्री डी बच जाएगा, बराबर फोर्टी नाइन। तो टू से टू क्या हो जाएगा, कैंसिल, तो सेवन ब्रैकेट में A plus three D equal to forty nine, ठीक ना। सेवन ब्रैकेट में A plus three D equal to forty nine, तो सेवन इंटू ए कितना हो गया, सेवन ए, और सेवन थ्री जा twenty one D equal to forty nine, equation number one. Seven A plus twenty one D equal to forty nine. एक मिनट और सॉल्व हो सकता है, इसको हम और छोटा कर सकते हैं। कैसे पता है, हम यहाँ से सेवन मल्टीप्लाई में है, गुणे में है, तो उसको भाग में भेज दो, तो ए प्लस थ्री डी बराबर बेटा उनचास बटे सात, तो सात सत्ते उनचास, तो क्या बन गया समीकरण, ए प्लस थ्री डी बराबर सात बन गया। वाह, सरल समीकरण बन गया, ए प्लस थ्री डी बराबर सात। नंबर एक, पहली चीज क्या बन गया, ए प्लस थ्री डी बराबर सात। अब दूसरा दूसरा कंडीशन क्या दी गई है, सात पदों का योग उनचास है और सत्रह पदों का योग दो सौ नवासी है। देखो भैया ये भी दिया है, तो दूसरी कंडीशन बनाते हैं हम लोग, सत्रह पदों का योग एस सत्रह, योग यानी एस यानी योग, सम, सम बोलते हैं इंग्लिश में, बराबर दो सौ नवासी है ना। तो सत्रह पदों का योग दो सौ नवासी है, तो क्या लिखेंगे, सत्रह बटे दो ब्रैकेट में, ब्रैकेट में two A plus N minus one into D. कुछ गलती कर दी, हाँ गलती कर दी, यहाँ पे सत्रह माइनस एक, क्योंकि एन यानी सत्रह पद हैं, इंटू डी बराबर कितना है, दो सौ नवासी। तो सत्रह बटे दो, यहाँ पे दो ए और प्लस सत्रह में से एक गया कितना हुआ, सोलह डी बराबर दो सौ नवासी। अब एक काम करो, सत्रह बटे दो तो रहने दो, यहाँ से आप दो कॉमन ले लो, तो दो कॉमन लोगे तो कितना बचेगा, ए प्लस एट डी बराबर दो सौ नवासी। दो से दो क्या हो गया, कैंसिल, तो यहाँ क्या बच गया, सत्रह और ब्रैकेट में ए प्लस एट डी बराबर दो सौ नवासी। बहुत बढ़िया, तो ए प्लस एट डी का मान कितना आ गया, दो सौ नवासी बटे सत्रह, और सत्रह से क्या बार कैंसिल होगा, सत्रह बार, तो ए प्लस एट डी का मान किसके बराबर हो गया, सत्रह के बराबर, समीकरण नंबर दो। तो दो समीकरण हमारे पास आ चुके हैं, है ना, बहुत बढ़िया, क्योंकि सत्रह सत्रह का वर्ग दो सौ नवासी होता है। देखो बच्चों, दो सौ नवासी का मतलब क्या होता है, सत्रह गुणे सत्रह, सत्रह का वर्ग होता है दो सौ नवासी। तो अगर एक सत्रह से भाग दे दोगे तो एक सत्रह से एक सत्रह कैंसिल हो जाएगा और एक सत्रह बच जाएगा, है ना, तो सत्रह बच गया, सेवनटीन बच गया। क्या कह रहा है, अब एन पदों का योग ज्ञात करना है ना, तो चलो हल करके ए और डी निकालते हैं। तो समीकरण दो है, समीकरण एक है, तो एक तथा दो को, दो को हल करने पर, है ना, दो को हल करने पर, तो दो बड़ा दिख रहा है तो पहले दो को लिख लो जानबूझ करके, तो ए प्लस एट डी बराबर सत्रह और दूसरा ए प्लस थ्री डी बराबर सात। चलो क्या कर दो, घटा दो, तो यहाँ लिखो घटाने पर, है ना, माइनस माइनस माइनस, चिन्ह बदल जाते हैं, ए से ए कैंसिल, तो आठ डी में से तीन डी गए, कितना बचा बेटा, पाँच डी, और सत्रह में से सात गए तो बचा दस, तो डी बराबर दस बटे पाँच कट गया बेटा, बोलो पाँच दूने दस, तो डी का मान कितना आ गया बेटा, दो आ गया। डी का मान कितना आ गया, दो आ गया। अब डी का मान रख दो बेटा किसमें, समीकरण एक में, समीकरण एक से लिखेंगे, समीकरण एक से, समीकरण एक कहाँ है, समीकरण एक ये है, ए प्लस थ्री डी बराबर सात, है ना, ए प्लस थ्री डी बराबर सात, तो ए प्लस थ्री और डी का मान कितना है, दो बराबर सात, तो ए प्लस थ्री टू जा सिक्स, तीन दूने छः बराबर सात, तो ए बराबर सेवन माइनस सिक्स, तो ए इक्वल टू कितना हो गया, seven minus six equal to हो गया वन, तो ए का मान बच्चों हो गया कितना, one, A equal to one, equal to कितना हो गया, वन। तो अब हमें क्या निकालना है, क्वेश्चन ने क्या कहा है, एन पदों का योग, है ना, सब कुछ हो गया, ए निकल गया, डी निकल गया। अब इसके बाद क्वेश्चन का कहना है, प्रश्न का, कि भैया एन पदों का योग बता दो, एन पदों का योग, तो एस एन बराबर एन बाई टू ब्रैकेट में two a plus n minus one into d, ये होता है। अब इस सूत्र में आप रख दीजिए सारी चीज़ें जो आपने ज्ञात कर ली है। एन तो एन ही रहेगा क्योंकि एन पद बोल रहा है। टू ए यानी दो गुणे एक प्लस एन माइनस वन और डी का मान कितना निकला है? दो निकला है, है ना, डी का मान दो। तो देखिए एन बाई टू रहने दीजिए, दो एक कम कितना आ गया? दो आ गया। अब दो का गुणा करिए एन माइनस वन के साथ, तो दो का गुणा एन के साथ दो एन और दो का गुणा एक के साथ माइनस दो, माइनस दो से प्लस दो कैंसिल हो गया, तो एन बाई टू बचा और ब्रैकेट में क्या बचा? टू एन गुणे में, तो दो से दो कैंसिल हो गया, उत्तर क्या आएगा? एन स्क्वायर। तो एन पदों का योग कितना होगा? एन स्क्वायर। बहुत बढ़िया, ठीक है ना। तो इस तरीके से एक बहुत बड़ा क्वेश्चन था ये। क्या क्या किया एक बार फिर देख लीजिए। प्रथम पद ए ले लिया, सर्वांतर डी ले लिया, फिर एस सेवन बराबर उनचास दिया है, सात पदों का योग हल कर दिया, ए प्लस थ्री डी बराबर सेवन समीकरण बन गया। इसी प्रकार से अगला दिया है एस सेवनटीन, सत्रह पद का योग दो सौ नवासी है, उसको हल किया तो दूसरा समीकरण बन गया ए प्लस एट डी बराबर सत्रह। दोनों समीकरणों को हल कर दिया, फर्स्ट और सेकंड यानी एक और दो को, तो ए का मान आ गया, डी का मान आ गया, और ए का मान डी का मान आने पर कितना क्या निकालना था? एन पदों का योग है, तो एन की जगह एन ही रहेगा क्योंकि आपको पद का नंबर नहीं बोला, वो कोई भी पद हो सकता है, एन की जगह एन रख के निकाल लीजिए, उत्तर आ गया एन स्क्वायर। ठीक है, चलिए बड़ा सवाल था, अच्छे से करिएगा। आखिरी सवाल की ओर चलते हैं। अब रैखिक समीकरण x प्लस टू वाई बराबर थ्री और ये जो है seven x minus fifteen y बराबर टू को विलोपन विधि से हल करना है, ठीक है ना। तो सवाल तो हमने देख लिया कि समीकरण x प्लस टू वाई बराबर थ्री और seven x minus five y बराबर टू, इसको किससे हल करना है? विलोपन विधि से, एलिमिनेशन मेथड कहते हैं, विलोपन विधि उसी को बोलते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये हम सवाल जो है हल हल करने जा रहे हैं किस विधि से? विलोपन विधि से। चलिए लिख लिया सवाल हमने। तो सबसे पहले हम अपने सामने समीकरण लिख लेते हैं। तो समीकरण हमारे पास जो है वो है x प्लस टू वाई, इसको हम समीकरण हमारे पास है x plus two y equal to three, समीकरण नंबर एक ले लीजिए। और दूसरा समीकरण है seven x minus fifteen y equal to two. ये देखिए, अब दोनों समीकरणों के गुणांक एक नहीं है, x का गुणांक ऊपर एक है, नीचे सात है, इधर दो है, y का गुणांक इधर पंद्रह है। तो विलोपन विधि के लिए हमको क्या करना पड़ता है? गुणांकों को समान बनाना पड़ता है। तो हम क्या करते हैं? गुणा करते हैं। क्या करेंगे देखिए, किसको समान बनाना है, मान लो आपको x को विलोपित करना है, ठीक है ना। तो x को यदि विलोपित करना है तो लिखेंगे समीकरण एक में, देखो नीचे का गुणांक ऊपर और ऊपर का गुणांक नीचे, तो सात है नीचे का गुणांक तो ऊपर सात का गुणा कर दोगे। समीकरण एक में सात का गुणा तथा समीकरण दो में, समीकरण दो में भैया देखो दूसरा समीकरण नीचे है दो में, कितने का गुणा? एक का, क्योंकि x का गुणांक एक है, एक का गुणा करने पर, ठीक है ना। तो देखो नीचे एक का गुणा करेंगे तो ऊपर क्या है, x प्लस टू वाई बराबर तीन, काहे का गुणा करना है पूरे में? सात का, तो डिब्बा बंद करके ब्रैकेट लगा के सात का गुणा, और नीचे सात एक्स माइनस पंद्रह वाई बराबर दो, काहे का गुणा करना है? एक का, तो एक का गुणा करना ना करना बराबर होता है, क्योंकि एक के गुणा से कोई फर्क नहीं बैठता। चलो गुणा करो, सात गुणे एक्स कितना हो गया? सात एक्स और प्लस सात दूने चौदह वाई बराबर सात तिया इक्कीस, एक सात सात एक्स माइनस पंद्रह वाई बराबर कितना हो गया? दो एकम दो। चलिए अब क्या करना है, अब हमको अब हमको x को एलिमिनेट करना है यानी विलोपित करना है, तो क्या कर देंगे? घटाने पर, ठीक है ना, घटाने पर। क्यों घटाओगे? क्योंकि ऊपर भी x प्लस में है नीचे भी प्लस में है तो जुड़ जाएगा। अब हटाना है तो उसको माइनस करना पड़ेगा, तो ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये भी क्या हो जाएगा? माइनस, चिन्ह बदल गए। सात एक्स से सात एक्स कैंसिल, चौदह एक्स और पंद्रह एक्स कितना होता है? चौदह और पंद्रह उनतीस, हाँ चौदह एक्स चौदह वाई और पंद्रह वाई दोनों जुड़ जाएंगे तो उनतीस वाई है ना, बिल्कुल सही। ऊपर भी प्लस है नीचे भी प्लस हो गया, उनतीस वाई बराबर इक्कीस में से दो गए कितना हो जाएगा? उन्नीस, तो y बराबर हो गया उन्नीस बटे उनतीस। देखो पहला y का मान कितना अजीब मान आया है ना, y का मान कितना आ गया? उन्नीस बटे उनतीस। अब y का मान आप एक काम करो समीकरण एक में रख दो तो x का मान आ जाएगा, तो समीकरण एक से, ठीक है, तो x प्लस टू वाई बराबर थ्री है, तो x प्लस टू वाई का मान कितना है? उन्नीस बटे उनतीस, उन्नीस बटे उनतीस बराबर तीन, तो x उन्नीस गुणे दो, क्योंकि नीचे कुछ नहीं तो एक माना जाएगा, उन्नीस दूनी अड़तीस बटे उनतीस बराबर तीन, ठीक है ना। तो x बराबर तीन प्लस का है, ये यहाँ से अड़तीस जाएगा और बटे उनतीस, तो प्लस वाली चीज़ किस में हो जाएगी? माइनस में। चलिए तो x बराबर, अब यहाँ पे देखो L कुछ नहीं है तो नीचे वन मानेंगे, लघुत्तम कितना आएगा? उनतीस, और उनतीस में एक का भाग दिए उनतीस, और उनतीस में तीन का गुणा हो जाएगा, तीन नाम सत्ताईस की साथ थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, कैरी आ गई टू, दो आ गई हासिल, और तीन दूने छः और दो आठ है ना, सतासी और माइनस कितना हो गया? अड़तीस।
तो सतासी में से अड़तीस माइनस कर दो, सत्रह में से आठ गए नौ, ये बन जाएगा सात, सात में से तीन गए चार, मतलब x बराबर आ गया उनचास बटे उनतीस। ये दोनों आंसर आ चुके हैं, आपका x का मान आ चुका है और y का भी मान आ चुका है। X का मान कितना है उनचास बटे उनतीस और y का मान कितना है उन्नीस बटे उनतीस। तो x का मान है उनचास बटे उनतीस और y का मान क्या है उन्नीस बटे उनतीस। दोनों मान आपके आ चुके हैं, उनचास बटे उनतीस और उन्नीस बटे उनतीस। क्या आया है x का मान उनचास बटे उनतीस और y का मान कितना आया है उन्नीस बटे उनतीस। तो हमारा जो त्रिभुज छोड़ करके जितना भी पार्ट था पेपर का वो हमने कवर कर लिया है। अब हमारा केवल त्रिभुज का पार्ट बचा हुआ है ना, जिसमें सवाल नंबर तेईस तेईस बची हुई है, है ना, और क्या बचा हुआ है, हाँ एक ये बचा है सवाल नंबर आपका पंद्रह, है ना, सवाल नंबर पंद्रह के दोनों पार्ट बचे हुए हैं, है ना, सैंतीस। चलिए तो मैं आपको अब सवाल नंबर पंद्रह करवा दूं, क्योंकि मैंने कहा था कि मैं ये सवाल जो है लास्ट में करवाऊंगा, अंत में, और इस वीडियो का अंत अब निकट है, तो अब मैं इसके सवाल आपको करवा देता हूँ। सवाल नंबर पंद्रह का पहले पहला पार्ट मैं करवाता हूँ आपको, फिर उसके बाद हम दूसरा पार्ट इसका देखेंगे, है ना। चलिए देखिए पहला पार्ट क्या कह रहा पहला पार्ट भाई। पहले पार्ट का कहना है कि किसी त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाओं पी क्यू और पी आर पर क्रमशः बिंदु ई और एफ स्थित हैं, ठीक है ना। निम्न दी गई स्थिति के लिए बताइए कि क्या ई एफ समांतर क्यू आर है। तो सबसे पहले इसके लिए आपको क्या बनाना है भाई, त्रिभुज बनाना है ना। तो ये देखिए मैं आपके लिए एक त्रिभुज बना दिया, ये देखिए त्रिभुज है, ये त्रिभुज है अपना है। तो किसी त्रिभुज पी क्यू आर, तो ये त्रिभुज पी है, ये बिंदु क्यू है और ये बिंदु क्या है, आर है। किसी त्रिभुज पी पी क्यू आर की भुजाओं पी और आर पर बिंदु क्रमशः ई और एफ। तो बेटा आपको क्या लेना है, दो बिंदु लेने हैं ई और एफ, हम्म, दो बिंदु लेने हैं, क्या लेने हैं, दो बिंदु ई और एफ। तो ये देखो ये तो यहाँ से मैंने दो बिंदु ले लिए ई और एफ, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया। तो ये बिंदु मेरा क्या है बेटा, इस बिंदु का नाम मान लो ई है और इस बिंदु का नाम मान लो एफ है, ये बिंदु ई और एफ है, ठीक है ना। अब देखने में तो लग रहा है कि ई एफ जो है बेटा वो क्यू आर के क्या लग रहा है, समांतर लग रहा है, एकदम समानांतर लग रहा है। देखो लग रहा है कि नहीं लग रहा है, मगर ऐसे नहीं है, आपको साबित करना है कि पता करना है कि समांतर है कि नहीं है। अब देखो यहाँ पे P से लेके E कितना है, तीन दशमलव नौ, E से लेके Q कितना है बेटा, तीन है, पी से लेके एफ कितना है बेटा? तीन दशमलव छः, और एफ से लेके आर कितना है? ये एफ है, ये आर है ना, नीचे जो दिया है ये एफ है, ये वाला एफ है और ये वाला क्या है? आर है। तो एफ से लेके आर की दूरी कितनी है? दो दशमलव चार, ठीक है ना। अब क्या है सुन लो भाई बेटा, अगर, अगर बेटा ये समांतर होने की शर्त क्या है? समांतर होने की शर्तें होती है यदि पी ई बटे ई क्यू, अगर पी ई बटे ई क्यू जो है, ठीक है ना, किसके बराबर आ जाए, मतलब इधर के टुकड़े का अनुपात और इधर के टुकड़े का अनुपात, मतलब दाएँ तरफ के टुकड़े का अनुपात और बाएँ तरफ के टुकड़े का अनुपात अगर बराबर आ जाए तो बेटा बिल्कुल समानांतर हो जाएगा, ठीक ना। दाएँ तरफ के टुकड़े का अनुपात और बाएँ तरफ के टुकड़े का अनुपात यदि बराबर आ जाए तो समानांतर हो जाएगा। तो देखो दाएँ तरफ का टुकड़ा और बाएँ तरफ, तो बाएँ तरफ का टुकड़ा क्या है? पी ई बटे ई क्यू, पी ई बटे ई क्यू, और दाएँ तरफ का टुकड़ा क्या है? पी एफ बटे एफ आर, पी एफ बटे एफ आर। तो ये होती है समांतर होने की शर्त। अगर ये बराबर आ गया, मतलब ऊपर वाला टुकड़ा बटे नीचे का टुकड़ा बाएँ तरफ का, और इधर भी दायां बटे बायां, है ना, ऊपर बटे नीचे का दायां, दायां दाएँ वाले टुकड़े जो है बराबर हो जाए। तो चलो खैर करते हैं, देखते हैं। तो पी ई कितना है, ये अगर बराबर आ गया तो समांतर होंगे। तो पहले हम निकालते हैं पी ई बटे ई क्यू। तो बेटा पी ई कितना है? तीन दशमलव नौ। ई क्यू कितना है बेटा? तीन है, है ना। चलो काटा कुटी करते हैं। तीन दशमलव नौ बेटा टूट जाएगा, कितने में आ जाएगा? दस में आ जाएगा, क्योंकि दशमलव टूट के क्या बनता? दस। तो ऊपर कितना बच गया? उनतालीस, और नीचे बच गया तीन गुणे दस। तो देखो बेटा तेरह तीन उनतालीस, तेरह से भाग जाएगा तो कितना बन गया अनुपात? तेरह बटे दस। कितना बन गया अनुपात बेटा? तेरह बटे दस। ये बन गया अनुपात पहला, ठीक है ना। ये पहला अनुपात आपका आ गया तेरह बटे दस, ठीक है। अब देखिए, अब तेरह बटे दस का अनुपात आने के बाद दूसरा अनुपात हमको निकालना है, ठीक है ना। तो दूसरा अनुपात हम निकालते हैं। देखिए दूसरा अनुपात, दूसरा अनुपात मैं निकालता हूँ किसका? पी एफ बटे एफ आर का। तो P F upon F R, अगर ये भी समान आ गया तो दोनों समांतर होगी। तीन दशमलव छः बटे दो दशमलव चार। तो सबसे पहले दशमलव का दस दस उड़ा दो, ऊपर दस बनेगा इसका और नीचे इसका दस बनेगा, दोनों कैंसिल हो गए तो कितना बटे छत्तीस बटे चौबीस। चलो काटते हैं इसको, किससे काटेंगे? तीन से काटते हैं, है ना। तो तीन से कटेगा बारह, और ये कितना होगा भैया? बारह तीन से, और ये तीन से आठ, और काट दो इसको चार से कट जाएगा, चार से कटेगा चार से तीन बार, और ये कितने कट दो बार, तो ये कितना आ गया? तीन बटे दो। ध्यान से देखिए क्या दोनों अनुपात बराबर आ रहे हैं? नहीं आ रहे हैं।
दोनों अनुपात बराबर नहीं आ रहे हैं। इधर वाले का अनुपात कितना आ रहा है? इधर वाले का अनुपात आ रहा है तेरह बटे दस और इधर वाले का अनुपात कितना आ रहा है? तीन बटे दो। तो साफ साफ दिख रहा है कि दोनों अनुपात बराबर नहीं है। इसको लिखेंगे कि जो अनुपात है, लेफ्ट वाला अनुपात, बाएं तरफ के अनुपात क्या है? पी ई बटे ई क्यू बराबर नहीं है किसके? पी एफ बटे एफ आर के, पी एफ बटे एफ आर के, और बराबर नहीं है इसका मतलब समांतर नहीं होंगे। कौन सी लाइन? ये वाली, ये वाली और ये वाली समांतर नहीं होंगी। तो इसका मतलब ई एफ समांतर नहीं होगी। समांतर का चिन्ह होता है ये और समांतर नहीं होने का चिन्ह होता है ये। समांतर नहीं होगी किसके? क्यू आर के, है ना। तो ई एफ जो होगा वो क्यू आर के समांतर है, पूछ रहा समांतर है तो उत्तर आएगा नहीं, समांतर नहीं है, क्योंकि आपके जो संगत अनुपात आए हैं भुजाओं के वो बराबर नहीं आए हैं, है ना। तो ये पहला सवाल हो गया आपका त्रिभुज का जो आपने पूछा आपके इस पेपर में। चलिए दूसरा सवाल ये है, देखिए दूसरे सवाल में भी मज़ा आएगा। दूसरे सवाल में हमको चित्र बनाना है ना। चलिए देखते हैं। जब क्वेश्चन खुद गारंटी ले ले कि समरूप त्रिभुज मैं ले रहा हूं तो तुमको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि गारंटी किसकी? क्वेश्चन की है। आइए देखिए, जैसे क्वेश्चन है दो समरूप त्रिभुज, त्रिभुज ए बी सी और त्रिभुज डी ई एफ। लो भैया, मतलब क्वेश्चन ने ही दो समरूप त्रिभुज आपको दे रखे हैं। तो लो, हम कौन होते हैं भाई कुछ कहने वाले? हमने दो समरूप त्रिभुज बना लिए, एक पहला समरूप त्रिभुज और ये दूसरा समरूप त्रिभुज। समरूप मतलब कि जिनकी आकृति समान हो, जिनका रूप समान हो, आकार बदल सकता है। ये देखिए, ये दो समरूप त्रिभुज हैं, इनके रूप एक जैसे है ना। और समरूपता में क्या लगाया जाता है? ये क्या कह रहा है? त्रिभुज ए बी सी। तो A B C, A B C किसके समरूप है? डी ई एफ के जैसे। तो जहां पे ए बैठा उसके सामने डी बैठेगा, जहां पे बी बैठा उसके सामने ई बैठेगा, और जहां सी बैठा उसके सामने एफ बैठेगा। चलो ठीक है। एंगल ए बराबर सैंतालीस, तो बेटा एंगल ए बराबर फोर्टी सेवन। अब याद रखना बेटा, समरूप त्रिभुज के संगत कोण बराबर होते हैं, मतलब इनके एक दूसरे के संगत। तो ए के संगत कौन है? डी। तो यहाँ पे ए पे सैंतालीस बन रहा तो डी पे भी कितना बनेगा? सैंतालीस बनेगा। हाँ, ई कितना दे रखा है? तिरासी दे रखा है। ये ई का तिरासी दे रखा भाई साहब। अब जब आप कह ही रहे हो समरूप है तो ये अगर तिरासी है तो ये भी कितना होगा? तिरासी ही तो होगा। बहुत बढ़िया। तो क्या कह रहा है? सी का मान ज्ञात करो। लो, अब सी का मान ज्ञात करना है तो इसको एक्स मान लो। क्या मान लो इसको? एक्स। और कौन सी प्रॉपर्टी लगा दोगे, कौन सा प्रगुण लगा दोगे? त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है? एक सौ अस्सी। तो सैंतालीस, इसको ऐसे कर लो, angle A plus angle B plus angle C. Angle यानी कोण, कोण ए कोण बी कोण सी का योग कितना? एक सौ अस्सी। तो कोण ए कितने डिग्री है भैया? सैंतालीस।
प्लस तिरासी प्लस पता नहीं है उसे एक्स मान लिया है, बराबर 180 डिग्री है। सैंतालीस तिरासी सात तीन दस और आठ चार बारह और एक तेरह, सात तीन दस हो गया, आठ चार बारह एक तेरह प्लस एक्स बराबर 180 डिग्री, ठीक है ना, बिल्कुल सही। तो x बराबर हो गया 180 और माइनस का 130, ठीक है, जीरो से जीरो गया जीरो, आठ में से तीन गए पाँच, तो उत्तर आ गया x बराबर 50 डिग्री। कितना आ गया x बराबर 50 डिग्री यहाँ। तो x का मान कितना है, 50 डिग्री है। ये x का मान जो है बच्चों 50 डिग्री आ गया है। तो कोण C पूछा गया था, तो एंगल C भी कितना होगा 50। और मैं ये बता दूं क्योंकि ये समरूप कोण है, समरूप त्रिभुज है, और समरूप त्रिभुज के जो करस्पॉन्डिंग यानी संगत कोण होते हैं, बराबर होते हैं, तो C के संगत कौन है, F। तो अगर ये 50 आ रहा है तो ये भी कितना होगा, ये भी 50 ही होगा, समझ गए। अगर ये 50 है तो ये भी कितना होगा, 50 ही होगा। हालांकि पूछा नहीं है, केवल C का मान पूछा है, तो C का मान कितने डिग्री होगा, 50 डिग्री, ठीक है। चलिए C का मान हो गया 50 डिग्री, तो दोनों त्रिभुज हो गए हमारे, ये भी हो गया। चलिए अगला देखिए क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है D E parallel to B C, D E parallel to B C दे रखा है। अच्छा ठीक है, देखिए क्या कह रहा है, दी गई आकृति में D E parallel to B C है। बहुत बढ़िया, मतलब इस बार आपने हमको खुद बता दिया है कि ये दोनों पैरेलल हैं। तो अभी अभी मैंने आपको कराया ऐसा ही क्वेश्चन जिसमें ये भुजा इसके पैरेलल होती, तो पैरेलल होने की शर्त क्या होती है, लेफ्ट का टुकड़ा ऊपर बटे नीचे का टुकड़ा बराबर इधर का टुकड़ा बटे नीचे का टुकड़ा। तो चलिए देखिए यहाँ के टुकड़े कौन कौन से हैं, ए डी, तो इसकी समांतर की शर्त क्या होती है, समांतर होने की शर्त, होने की शर्त है ना, समांतर होने की शर्त होती है, क्या होती है समांतर होने की शर्त, ए डी बटे डी बी, मतलब इधर का टुकड़ा ए डी और नीचे का टुकड़ा डी बी। ये देखिए ए डी बटे डी बी, ये वाला दोनों टुकड़े का अनुपात बराबर होना चाहिए इस वाले के अनुपात के। तो इधर का अनुपात क्या बनेगा, ए ई अनुपाते ई सी, ई सी समांतर होने की शर्त होती है, बाएं बटे बाएं, बाएं ऊपर बटे बाएं नीचे बराबर दायां ऊपर बटे दायां नीचे। चलो तो ए डी का मान ज्ञात करना है, तो जो ज्ञात नहीं होता मैथ्स में क्या मानते हैं उसे, एक्स, एक्स बराबर डी बी कितना है, सात दशमलव दो सेंटीमीटर, ए ई कितना है? एक दशमलव आठ सेंटीमीटर। और ई सी कितना है? पाँच दशमलव चार सेंटीमीटर, ठीक है ना? तो x को रोक लो, बाकी सबको इधर उधर कर दो। तो x को रोक लिया, यहाँ एक दशमलव आठ पहले से था, पाँच दशमलव चार पहले से था, गुणे सात दशमलव दो कहाँ चला जाएगा? ऊपर, नीचे से कहाँ चला जाएगा? ऊपर। चलो दशमलव की काटा कुटी करते हैं, एक दशमलव आठ का दशमलव नीचे टूटेगा, पाँच दशमलव चार का दशमलव ऊपर टूटेगा, और सात दशमलव दो का दशमलव कहाँ टूटेगा? नीचे। तो क्या क्या हो गया देखो, बड़े अच्छे से समझना। X बराबर क्या क्या हो गया बेटा? X बराबर देखो, बड़ा मजे की चीज़ है। X बराबर ऊपर यहाँ बचा अठारह, यहाँ बचा बहत्तर, यहाँ बचा दस, नीचे बचा चौवन, यहाँ भी दस, यहाँ भी दस, तो दस से दस क्या हो गया? कैंसिल, ठीक है। काटा कुटी करो, अठारह तिया चौवन, अठारह गुणे तीन कितना होता है? चौवन, और तीन से बहत्तर कितने बार कटेगा? चौबीस बार, चौबीस तिया बहत्तर, तो बच क्या गया कुल मिला के चौबीस बटे दस, जिसको लिखेंगे दो दशमलव चार सेंटीमीटर। तो करेक्ट आंसर इसका कितना बन जाएगा भैया? आपका ये जो साइड एक्स आ रही है, जो आपको पता नहीं है, ये वाली साइड, इसकी लंबाई कितनी होगी? दो दशमलव चार सेंटीमीटर। तो करेक्ट आंसर है इसका दो दशमलव चार सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए ठीक है, अब देखते हैं इसके बाद क्या बचा। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, सिद्ध कीजिए कि दो भुजाओं के मध्य बिंदु को मिलाने वाली रेखा तीसरी भुजा के समांतर होती है। इसे बोलते हैं थेल्स प्रमेय का प्रतिलोम। क्या बोलते हैं इसे? थेल्स प्रमेय का प्रतिलोम, है ना। ये थेल्स प्रमेय का प्रतिलोम है बेटा, ठीक है ना। और दूसरी थ्योरम हमको जो लास्ट में पूछी गई है बच्चों, इस पेपर में ही हमको एक थ्योरम पूछी गई है, ये देखिए, आधारभूत अनुपातिकता प्रमेय, जिसको हम क्या बोलते हैं? थेल्स प्रमेय, है ना। थेल्स प्रमेय का कथन लिख करके इस प्रमेय को, तो हमको ये सीधी थ्योरम पूछी गई है, उल्टी, मतलब एक ही पेपर में हमको सीधी वाली थ्योरम भी पूछ ली गई है और इसकी उल्टी थ्योरम, यानी कि इसका रिवर्स कह लो, कन्वर्स कह लो, दोनों थ्योरम पूछी गई हैं। चार नंबर की, चार नंबर की, यानी आठ नंबर की थ्योरम हमको पूछी गई है, चार चार आठ। तो मैं आपको ये दोनों थ्योरम करवा दूंगा। क्या करवा दूंगा मैं आपको? दोनों थ्योरम, दोनों प्रमेय मैं आपको करवा दूंगा। आठ मार्क्स की मैं आपको दोनों प्रमेय अगले वीडियो में करवाऊंगा बड़े अच्छे से, क्योंकि ये बड़ी हैं, इसमें कराने में थोड़ा कन्फ्यूज़न क्रिएट हो सकता है, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दोनों प्रमेय बड़े अच्छे से करवाता हूँ। चलिए, तो इन दोनों पेपर को आपने बढ़िया से कर लिया है और मैंने भी करा दिया है। I hope आपको समझ में आया होगा। जो समझ में नहीं आया है उस बात को कमेंट करिए, है ना, और बताइए, तो मैं आपकी और दिक्कत मदद दूर मदद कर पाऊँ आपकी। चलिए, तो अभी के लिए हमको आज्ञा दीजिए। इतने समय तक हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। नमस्कार।